दोस्तों पहले तो तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भारतीय टीम के हाथों वेस्टइंडीज की टीम को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा, मगर दोस्तों अब हार के बावजूद भी बी सी सी आई ने वेस्टइंडीज की टीम पर लगाया आठ करोड़ रुपए का जुर्माना और दो साल का प्रतिबंध। आखिरकार गाइस आप भी जानना चाहते हैं क्या है पूरी खबर, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और नोटिफिकेशन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में वेस्टइंडीज की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ उनसठ रन बना पाई पांच विकेट खोने के बाद बीस ओवर में, जिसमें सबसे ज्यादा ब्रेंडन किंग ने बयालीस रन का योगदान दिया, जबकि भारतीय टीम की ओर से गेंदबाजी कराते हुए कुलदीप यादव ने सबसे ज्यादा तीन विकेट चटकाए। मगर दोस्तों इस लक्ष्य का पीछा भारतीय टीम ने सत्रह दशमलव पांच ओवर तक एक सौ चौसठ रन स्कोर बोर्ड पर लगाकर तीन विकेट खोने के बाद कर लिया, जिसमें सबसे ज्यादा सूर्य कुमार यादव ने तिरासी रन की तूफानी पारी खेली, तो वहीं तिलक वर्मा ने उनचास रन का योगदान दिया और इस मुकाबले को भारतीय टीम ने सात विकेट के बड़े अंतर से जीता और इसी के साथ भारतीय टीम सीरीज में दो एक से मौजूद है। मगर दोस्तों आपको बता दें भारतीय टीम से हार के बावजूद भी बी सी सी आई ने वेस्टइंडीज की टीम पर स्लो ओवर रेट के चलते बड़ा जुर्माना लगा दिया। दरअसल दोस्तों आपको बता दें स्लो ओवर रेट वो होता है एक निश्चित टाइम के अंदर दोनों टीमों को ओवर फेंकने होते हैं, मगर पांच मिनट लेट होने के चक्कर में वेस्टइंडीज की टीम पर बड़ा जुर्माना लगा दिया बी सी सी आई ने।